25 साल का चंदन कलकत्ता में रहकर क्रेन चलाता था और उसके बाद वो त्योहार में अपने घर सिवान के जीरादेई आता है। और जैसे ही 25 साल का चंदन सिवान के जीरादेई पहुंचता है, उसकी प्रेमिका उसको फोन करती है, कहती है कि मिलने आओ। और उसके बाद 25 साल का चंदन अपनी प्रेमिका के घर मिलने चला जाता है। वो लड़का लड़की बात कर रहे थे और उसके बाद लड़की के पिता ने चंदन और उस अपनी बेटी को देखा कि वो लोग बात कर रहे हैं। चंदन को घर के भीतर बुलाया गया, उसको खूब बढ़िया से खिलाया पिलाया गया और उसके बाद एक कोठरी में बंद कर कर इतना मारा गया कि उसकी मौत हो गई। प्रेमिका का जो बाबूजी थे, उनके पिता थे, उन्होंने पहले चंदन को कहा कि तुम मेरी बेटी के साथ मत रहो। चंदन ने कहा कि हम आपकी बेटी से बेइंतहा प्यार करते हैं और उसके बाद उसको एक कोठरी में बंद किया जाता है और इतना पीटा जाता है कि वो लड़का दम तोड़ देता है। उसके लाश को एक पेड़ पर टांग दिया जाता है और उसके बाद अगले दिन सुबह ये मालूम पड़ता है कि 25 साल का चंदन अब इस दुनिया में नहीं है। चंदन के पिता इस बात का आरोप लगा रहे हैं कि वो उस लड़की से पिछले तीन सालों से बात करता था, उन लोगों का तीन साल से अफेयर चल रहा था। चंदन कलकत्ता में ट्रेन चलाता था और जैसे ही वो त्योहार के लिए अपने गांव आया तो अपने घर ना जाकर अपनी प्रेमिका के घर गया और प्रेमिका ने बकायदा उसको फोन करके मिलने के लिए बुलाया था। बहरहाल प्रेमी लोगों का और प्रेमिका लोगों का क्या सीन चल रहा है इस खबर में आपको हम यही बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम prashant rai है। ये वीडियो मां भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्रायोजित है। मां भवानी डेकोर टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट बेचती है। अगर आपको भी अपने सपनों का घर बनवाना है तो आप मुजफ्फरपुर में स्थित मां भवानी डेकोर से टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट खरीद सकते हैं। अगर आपका घर दूर है तो ये लोग बेहद ही कम दाम में आपके घर पर टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट पहुंचा देंगे। बहरहाल लौटते हैं सिवान के जीरादेई के चंदन कुमार के कहानी पर। चंदन कलकत्ता में रहकर नौकरी कर रहा था। त्योहार का सीजन आया तो उसने सोचा कि चलो अब गांव चलते हैं। चंदन अपने गांव आया, लेकिन गांव आने के रास्ते में ही उसकी प्रेमिका ने उसको फोन किया और कहा कि तुम हमसे मिलने आ जाओ। चंदन बेतहाशा इस बात की परवाह किए बगैर कि कुछ गलत हो सकता है, अपनी प्रेमिका के घर पहुंच जाता है। प्रेमिका के घर पहुंचने के बाद चंदन उससे बातचीत कर रहा था कि प्रेमिका के पिताजी ने चंदन को और अपनी बेटी को उससे बातचीत करते हुए देख लिया। चंदन को उसकी प्रेमिका के घर वालों ने घर के भीतर बुलाया। चंदन घर के भीतर भी जाता है और उसकी शानदार खातिरदारी होती है, मतलब उसको खिलाया पिलाया जाता है, उसको समझाया जाता है। और जब चंदन के प्रेमिका के घर वालों ने उसको कहा कि तुम मेरी बेटी से दूर रहो, चंदन ने सीधा सीधा इस बात से इनकार कर दिया। और जैसे ही उसने इस बात से इनकार किया, चंदन के प्रेमिका के घर वाले उस पर गुस्सा हो जाते हैं, उसको एक कोठरी में बंद कर कर बहुत मारते पीटते हैं और इतना मारते हैं कि उसकी जान चली जाती है। उसके मरने के बाद उसके घर वालों ने क्या किया कि गांव के बाहर एक पेड़ पर उसके लाश को टांग दिया ताकि ये मामला सुसाइड का लगे। और अगले दिन जब गांव वालों ने उस लाश को देखा तब भेद खुला कि चंदन को उसकी प्रेमिका के घर वालों ने मार दिया है।
चंदन के पिता इस बात का आरोप लगा रहे हैं कि चंदन उस लड़की से पिछले तीन साल से बात कर रहा था, सब लोगों को ये बात मालूम थी, लेकिन फिर भी उसके प्रेमिका के घर वालों ने जानबूझकर चंदन को अपने घर बुलवाया और मारने के ही मकसद से उन्होंने बुलवाया था। प्रेमिका ने क्यों फोन किया, इसकी तफ्तीश हो रही है। थानाध्यक्ष साहब कह रहे हैं कि देखिए, चंदन के शरीर से मारपीट का निशान मिला है, कई जगह घाव हैं और गहरे घाव हैं, लेकिन अब तक इसका कोई भी कंक्लूजन नहीं निकाला जा सका है कि आखिर चंदन की मृत्यु कैसे हुई है और कौन मारा है। जांच के बाद थानाध्यक्ष साहब कहते हैं कि मालूम चल जाएगा, लेकिन चंदन के घर वाले साफ साफ कह रहे हैं कि उसके प्रेमिका के घर वालों ने जानबूझकर चंदन को मार दिया। बाकी प्रेमी और प्रेमिका लोगों से कहा यही कहना चाहते हैं कि आप लोग सावधान रहिए। प्रेमिका लोग अगर अपने प्रेमी को घर बुला रही हैं तो थोड़ा आप ठीक तरीके से जांच पड़ताल करके बुलाएं। और प्रेमी लोग जो कलकत्ता में, दिल्ली में, बेंगलोर में नौकरी करते हैं और वापस आते ही सबसे पहले माँ बाप के पास ना जाकर प्रेमिका के घर पहुंचने का कोशिश करते हैं या फिर पहुंच जाते हैं, तो हो सकता है कि आपका भी हाल चंदन जैसा हो जाए। बाकी थानाध्यक्ष साहब ने इस बात का आश्वासन परिवार को दिया है कि हम इसकी जांच पूरी करेंगे और उसके बाद पता लगा लेंगे कि कौन चंदन को मारा है, क्यों मारा है। लेकिन गांव वाले ये बात जानते हैं कि चंदन अपनी प्रेमिका से मिलने गया था और उसके ही घर वालों ने उनको कोठरी में बंद करके मार दिया। बाकी आपकी प्रतिक्रिया बहुत जरूरी है, क्योंकि समाज में ये क्या हो रहा है इस पर आपकी राय हम जानना चाहते हैं। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। बाकी मेरा नाम prashant rai है। इस खबर पर कोई अपडेट आएगी तो आपको हम इत्तला करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।